सीहौर में 3 साल की बच्ची स्रिष्ठी को बोर्वेल में गिरे करीब 34 घंटे से जाधा का समय हो गया है 300 फीट गहरे बोर्वेल में गिरी स्रिष्ठी को रेस्क्यू करने के लिए SDRF और DRF और आर्मी की सारी कोशिशें नाकाम हो गए अब भी बच्ची का रेस्क्यू नहीं हो पा रहा वहें इस मामले में जिला पंचायत CEO ने बताया कि दिल्ली से रोबोटिक टीम को बुलाया गया है 300 दस्यों की टीम दिल्ली से सिहौर आई है इस टीम ने कुछ दिनों पहले ऐसे ही एक मामले में रेस्क्यू आपरेशन चलाया था जिसमें उन्हें सफलता में नी थी मैं ने रात में बाराँ बने तक इंडिन आद्मी और एंडिया प्राइब किया है लेकिन उती सफलता हाथ नहीं लगी तो पूरी रात यह जो मैनूल टिगिंग पारल चल रही है वो चलिए आप लो ने भी देखा है और यह जो अभी सुभाई टीम आई है इन लोगों ने जामनागर में चार दिन तर ले रस्की हुआ था उसमें लोगों ने किया था वो सारे क्यों लेकर आए हैं रात बर ट्रेवल करके दिल्ली से भी आए यह लोग तो इन्होंने अच्छा एक्यूमेंट बनाया हुआ हुआ है उसकी वज़े से हम लोग अभी वह नहीं दीप प अब उस लेवल ले पहुंच के अभी सर और कितना समय लगते हैं तो हम लोग ए पुलाए जारी है वह लुक्ति वह नहीं की तुक्ली है ने वह अग्सपर्ट है जो पहले जिन उनने यह काम किया हुआ है कई बच्चों को रस्क्यू किया हुआ है वो निकल गए है वहां से दिल्ली से आई रोबोटिक टीम के एक्सपर्ट ने बताया कि हमने फर्स डेटा ले लिया है अभी डेटा प्रोसेस हो जाएगा तो हमें पता चल जाएगा कि क्या स्थिती है यह गुजरात से ऑपरेट होगा और कारियर जारी है जाएगा तो हमें पता चलेगा क्या आलत है और हमें बच्चे को किस प्राकार से रेस्क्यू करना है जैसे ही डेटा स्केन होकर आएगा उससे पहले हमें कुछ भी पता चलेगा कितना समय लगे प्रोसेस होने में पिने कम से कम 20 विल्ट तो लग जाएगा अभी अबी आप अबने ऑनंदर क्या डाला है अबी रोबो में अंदर क्या डाला है अबिक शक्यानिक होरा है ब्रणे कर सकी कजन कीरा भी अवी करेंगे कि इस प्रकार से रोबोटिक चांप अंदर डालने हैं वहीं स्रिष्टे अभी 120 फीट के गहराई में फसी हुई है जब कि बोर के पैरेलल अब तक 35 फीट कि खुदाई हो पाई है चट्टानों के कारण खुदाई में दिक्कते आ रही है वहीं सेना ने अपने स्तर पर बोर में रसी और रॉड डाल कर बच्ची को बहार निकालने की कोशिश की है बच्ची के कपड़े फटने से ये कोशिश नाकाम रही फिलहाल अब रोबोटिक टी को बहार निकाल लिया जाएगा सीहर से नाविज जाफरी की रेपोर्ट एंपी तक